हेलो दोस्तों, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। बहुत ही हमें टेस्टी recipe लेके आई हूँ। बहुत गर्मियाँ पड़ रही है, आप इसे गर्मियों बना के इंजॉय कर सकते हैं परिवार के साथ। तो चलिए इस बनाना स्टार्ट करते हैं यमी टेस्टी recipe को। तो हमने यहाँ पर ले लिया है तरबूज। तरबूज का सीज़न आ गया, मार्केट में बहुत तरबूज मिल रहे हैं। देखिए देखने में कितनी अच्छी लग रही है ना, इसका कलर देखिए, मीठा भी बहुत ज़्यादा है। और तरबूज वैसे सबको पसंद होते हैं, सब लोग अपने अलग अलग तरीके से खाते हैं। तो चलिए हम भी आज इसे बहुत ही इजी, आसान और घर की चीज़ों से बनाते हैं और सबकी पसंद इसे बनाते हैं। तो हमने आधा कट करके ले ली हूँ और इसे चाकू से अच्छी तरह से इसे रफली रफली कट कर लेंगे। कोई हमने इसे चम्मच या कोई इसे कटर की ज़रूरत नहीं है, चाकू से ही हम इसे उसी में बीच बीच से कट करेंगे ताकि सारे ही इक्वल हो जाए। और ये बीच में इसे काट के बाहर नहीं निकालना है, इसी में बनाना है। ज़्यादा बर्तन या चीज़ें गंदे नहीं करनी है और ज़्यादा सामान यूज नहीं करना है। तो चाकू से इसे कट कर कट कर लेंगे। देखिए तो चारों ओर से हमने इसे घुमा घुमा के कट किए हैं और जो हम इसका तरबूज का शेप है उसे हमने ख़राब भी नहीं करनी है। हमने इसी में इसे बाद में यूज करेंगे, इसीलिए हम इसे बचा बचा के कट कर रहे हैं ताकि जो उसका छिलका है वो कटे ना और वो हमें ऐसे एक डोंगे की तरह निकले। तो देखिए इसमें पानी बहुत ज़्यादा है, तो हमने सारे इसको छोटे छोटे टुकड़े चाकू से ही कर लिए हैं। अब लेंगे एक प्लेट और एक करछी चम्मच ले लेंगे और इसमें दो तीन चम्मच निकाल लेंगे, इसे हम बाद में यूज करेंगे। तो क्योंकि भर गया है ये, तो इसमें हम थोड़ा निकाल लेंगे तो कम भी हो जाएगी और हमें इसे बनाना भी आसान हो जाएगा। तो देखिए हमने यहाँ पर दो तीन करछी निकाल ली है, इसको बाद में यूज करेंगे। और इनको हम चाकू से और भी इसे अंदर तक कट करेंगे ताकि जो तरबूज के जितने भी पल्प हैं वो अच्छी तरह से छोटे छोटे पीस हो जाए। देखिए हमारे पास एक बीटर है, ये लाइट वाली नहीं है, इसे हाथ से बना सकते हैं। तो आप पोटैटो मैशर ले लीजिए या अगर आपके पास ये है तो आप इसे भी यूज कर सकते हैं। इसी में डाल के इसे चलाएंगे। आप चाहे तो सारे पल्प को किसी बर्तन में निकाल के बना सकते हैं। और इसे तीन से चार मिनट लगे थे, सारे एकदम बिल्कुल इसका जूस बहुत अच्छा बन गया था। इतना अच्छा बना था, उतना तो जूसर में भी नहीं बनेगा। तो बहुत ही आसान तरीके से जूस बन गए थे हमारे। तो देखिए सारे हम ऐसे तीन से चार मिनट लगे थे, सारे पल्प एकदम बिल्कुल रस जूस बन गए थे। तो ऐसे हमने सारे मिला लिए हैं। अब इनको बाहर निकाल लेते हैं। अभी आपको इनको दिखाएंगे कि कैसे जूस तैयार हुए हैं। आप पोटैटो मैशर से भी बना सकते हैं या ग्राइंड कर सकते हैं, लेकिन जब ग्राइंड करते हैं जो उसके बीए होते हैं ना उसी में काफ़ी ग्राइंड हो जाते हैं, वो थोड़े से कड़वे लगने लगते हैं, अच्छे नहीं लगते। तो देखिए कितनी गाढ़ी बनी है, बिल्कुल जैसे लगता है कि हमने किसी मशीन से ही बनाए हैं या ग्राइंड किए हैं, जूसर जूस निकाले हैं। अब इनको चलते हैं छान लेते हैं। तो एक डोंगा ले लेंगे छन्नी से, इनको हम सारे जो हमारे जूस बने हैं सबको छान लेंगे।
आप इसमें नमक वगैरह जैसे चाहें वैसे आप इसे पी सकते हैं, खा सकते हैं, लेकिन हम थोड़ा सा अलग तरीके से बना रहे हैं। वैसे सब बनाते ही हैं। तो हमारे घर में तरबूज का ज़्यादातर यही दोनों recipe जन बनती है जब भी हमारे घर में तरबूज आते हैं। तो देखिए सारे हमने इसके जो जूस हैं उसे छान लिए हैं एक बर्तन में। अभी आपको छान के दिखाते हैं। देखिए कितनी यम्मी बनी, कोई कलर नहीं, कोई पानी वगैरह नहीं डाले हैं, तरबूज के ही सारे रस हैं ये। जितने भी जूस निकले तरबूज के जूस हैं, ऐसे आप पी सकते हैं। लेकिन इसमें हम दो चम्मच मिश्री का पाउडर डालेंगे। मिश्री को हमने पीस के रखी थी तो इसमें दो चम्मच डालेंगे। वैसे इसकी अपनी मिठास होती है, लेकिन हम इसमें थोड़ी चीज़ें और ऐड करेंगे, इसलिए हम मिश्री इसमें डाल रहे हैं। आप चीनी भी डाल सकते हैं। और जो हम पल्प पहले निकाल के रखे थे उनको और छोटे छोटे बारीक पीस कर लिए हैं और इसके जो बिये थे उनको बाहर निकाल लिए और इसमें हम डाल दिए हैं दूध। दूध को अच्छी तरह से उबाल के इसे फ्रीज में रख दिए थे दो तीन घंटे के लिए, बिल्कुल ठंडी हो गई है। अब इसमें आप जितना यूज करना चाहते हो उतना दूध डाल दीजिए। हमने यहाँ पर आधा लीटर दूध यूज किए हैं और इसी में डालिए, अच्छे से मिला देंगे। तभी हमने इसमें मीठा डाली हूँ ताकि दूध जब उसमें पड़ेगी तो जो उसके तरबूज की मिठास है वो ख़त्म हो जाएगी, तो फीका लगेगी। इसीलिए हमने यहाँ पर दो चम्मच मिश्री के पाउडर डालें। आप चीनी के पाउडर या चीनी ऐसे डाल सकते हैं ताकि मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसे थोड़ा सा और यम्मी बनाएंगे। इसमें हमने दो तीन चम्मच रूह अफ़ज़ा डाल दी हूँ रेड कलर वाला। इससे कलर भी थोड़ा अच्छा होगा और टेस्ट भी इसकी डबल हो जाएगी। तो अगर आपके पास है तो आप डालिए, वरना स्किप कर सकते हैं। इससे भी इसका टेस्ट अच्छा आएगा। और नहीं तो आप यहाँ पर चीनी तीन चार चम्मच डाल सकते हैं मीठा। ये भी रूह अफ़ज़ा भी मीठी होती है, इसीलिए हमने यहाँ पर डाले हैं। और इन्हें अच्छी तरह से मिला लेंगे। गर्मी बहुत तेज़ पड़ रही है, चारों तरफ बहुत गर्मी है। गर्मियों में आप इसे बना के पीजिए, हेल्दी भी है और टेस्टी भी है, यम्मी भी है और सस्ते भी मिलते हैं। बहुत ज़्यादा महंगे नहीं होते हैं तरबूज, क्योंकि उनकी सीज़न आई हुई है। जगह जगह इतनी सारी ढेर लगी हुई है, आप कहीं से भी ले सकते हैं। तो देखिए जो हमने उसके तरबूज के पल्प निकाले थे और डोंगे बना के रखे थे, उसी में हम सारे जूस को डाल देंगे और इसी में हम सर्व कर देंगे। ज़्यादा बर्तन नहीं गंदे करेंगे, इसी में सर्व कर दिए हैं। देखिए इसी में हमने इसको कट करके तैयार भी किए हैं और इसी में हमने सर्व भी कर दिए हैं। आपका ज़्यादा बर्तन भी गंदा नहीं होगा। अब दूध वाला recipe है तो इसमें बर्फ़ तो बनती है। हमने जो पीछे recipe बनाए थे उसमें हम बर्फ़ नहीं डाले थे क्योंकि हमने जूस ही पीना था, लेकिन ये दूध डाले हैं तो इसमें बर्फ़ डालेंगे। अगर आपको पसंद है तो आप डालिए, वरना स्किप कर सकते हैं। लेकिन बर्फ़ डालेंगे, दूध तो ठंडा है लेकिन बर्फ़ डालने से थोड़ी और ठंडी हो जाएगी।
तो देखिए हमने यहाँ पर पाँच छः टुकड़े बर्फ़ के डाले हैं, ऊपर से आधा चम्मच रूह अफ़ज़ा से हमने गार्निश कर दी है। तो बहुत ही यमी और बहुत ही टेस्टी recipe बनी है। आप भी एक बार ज़रूर बना के ट्राई करिएगा। देखिए कितनी यमी लग रही है। और जो इस तरह से तरबूज वगैरह नहीं खाना पसंद करते हैं बच्चे या बड़े, इस तरह से बना के देंगे तो आपसे मांग मांग कर ज़रूर पिएंगे। तो कितनी यमी, कितनी टेस्टी है, सिंपल तरीके से हम बनाए हैं। तो अब इसे सर्व भी कर देते हैं। आप चलिए आप अपने हिसाब से सर्व कर सकते हैं। इसमें कोई ड्राई फ्रूट नहीं, कोई मलाई नहीं, कुछ भी नहीं डाले हैं, सिंपल दूध डाले हैं और तरबूज से बनाए हैं। तो आप अपने तरीके से एक बार ज़रूर बनाइए। गर्मियों का मौसम है, आप बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। और मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। कमेंट करके भी बताइएगा आप, और आप ये recipe बना के एंजॉय भी करिएगा, घर में आपको सभी को पसंद आएगी।